हेलो दोस्तों, good morning, welcome back to my YouTube channel RRMMARVADIJUGAD। तो दोस्तों आज सुबह सुबह आ गए ये रेगिस्तान के जहाज ऊँट, देख लीजिए। अभी अभी मैं धोरे वाले खेत में आया, आते ही देखा तो ये रेगिस्तान के जहाज है। ये आज बहुत सारे जा रहे हैं। ये देखो, एक दो तीन चार और पाँच है, पूरे पाँच है। ये देख लीजिए, ये हमारे यहाँ बिल्कुल कम होते हैं, लेकिन आसपास के गांव से कहीं भी आए हैं इधर उधर घूमते घूमते। देखिए पीछे जा रहा है। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर। काफ़ी दिन बाद में उपस्थित हुआ हूँ आपके बीच में। तो आप सभी को राम राम, नमस्कार जी। तो अभी दिन के लगभग बारह बज गए हैं और इस बार मंदिर वाला काम चल रहा था तो मैं बहुत बिजी था, इसीलिए आप किसी के वीडियो पर नहीं आ सका। और ये देख लीजिए, काफ़ी दिनों से काम चल रहा था, अभी तक इतना काम हुआ है। और आज तो कारीगर छुट्टी में है, इसीलिए आज वीडियो बनाने का टाइम मिला, बाकी तो टाइम भी नहीं मिला। और अभी तक काम पूर्ण नहीं हुआ है। ये एक ये इस प्रकार चार दीवारी बनाई है ये, और इधर बकरियां भी जा रही है। और मेरे लिए भी बहुत मुसीबत थी इतने दिन, क्योंकि यहाँ पर बैठ के मुझे पूरा दिन ध्यान रखना पड़ता था। इसमें पौधे लगे हुए, वो बकरियां पूरा दिन आती रहती थी और उनको खाने का डर रहता था, तो इसलिए मैं यहाँ पर ध्यान रखता था। और अभी आज थोड़ा सा फ्री हुआ हूँ और आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार काम किया है। तो ये देख लीजिए दीवार और ये पिलर, और इस गेट के अभी तक कलर करना है दोबारा। और अंदर से इस प्रकार ये बाउंड्री बनाई है, इसके ऊपर प्लास्टर होगा, ये देख लीजिए। और इधर लगा दिए पटियाँ और इसको ऊपर से डोरी लगा के रेवल करके कटिंग कर देंगे। और आगे भी अभी बहुत सारा काम बाकी है, इनको कटिंग करना है, इसके ऊपर सांप लगानी है, इस पिलरों को थोड़ी सी हाइट बढ़ानी है। और ये देख लीजिए इस प्रकार ये लोहे वाली जाली लगा दी तो एकदम पक्ष ये पशु आएंगे नहीं, बकरियां वगैरह, और ये पौधे बस जाएंगे। और इस साइड ये जाली भी रखेंगे, बहुत मजबूत लगाएंगे बाद में यहाँ पर तार खींच के, क्योंकि इधर से गर्मी के टाइम में हवा आएगी अंदर, तो हवा भी ज़रूरी है। और सर्दी ऋतु में इधर से बाउंड्री हाइट बढ़ा दी तो सर्दी आएगी नहीं, जब भी जागरण जमा होगा तो उस समय सर्दी वगैरह नहीं आएगी। और ये भर्ती वगैरह लेके इसको काफ़ी ऊपर ले लिया है और ईंटें वगैरह लगानी है। अभी यहाँ पर सीढ़ी बनानी है, ये इतनी हाइट आएगी लगभग इसके बराबर, और ढाई फुट सीढ़ी बनेगी। तो वो स्टेप तो अभी बनाना है, मैं बनाऊंगा। अब कारीगर तो आएंगे नहीं शायद, कल या परसों एक दो दिन आएंगे। और और भी दो छोटे छोटे मंदिर बनाने हैं, तो काम तो बहुत सारा बाकी पड़ा अभी तक, लेकिन आज कोई दूसरी जगह अर्जेंट काम होने के कारण कारीगर नहीं आए हैं, एक दो दिन बाद में आएंगे। तो दोस्तों पिछले काफ़ी दिनों से बिजी होने के कारण मैं आप किसी के वीडियो पर नहीं आ सका, इसीलिए माफ़ी चाहता हूँ। और अब भी मुझे तीन चार दिन और काम है, काम हुआ उस दिन मैं भी वीडियो नहीं डालूँगा, और हो सके तो आपके वीडियो पर भी शायद ही आ सकूँगा। और जब भी मैं परमानेंट वीडियो डालना शुरू करूँगा तो आपके भी वीडियो पर आता रहूँगा। ये देख लीजिए तारा मीरा, तारा मीरा की फसल तो ख़राब ही हो गई, ज़्यादा नहीं है। इस प्रकार ये छोटे छोटे ही पत्ते आए हैं। तो इस बार दस पंद्रह दिन हुए हम ही यहाँ पास ही पास रहे तो थोड़ी बहुत बड़ी है, बाकी तो मोर बहुत आते हैं, इनको खा जाते हैं। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं आगे ब्लॉग में, और क्या काम होता है वो दिखाएंगे आपको, और आप बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों देख लीजिए एप्पल बेर पर से कितने बेर नीचे गिरे हैं, अभी तक ऊपर ऐसे आए हुए हैं। ये देखिए, और कितने बेर नीचे गिरे, ये आपको वीडियो में दिख रहे, ढेर सारा ढेर लगा हुआ है बेरों का। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि कितने बेर गिरे, ये देख लीजिए। ये सारों और पूरे पौधे के नीचे बेर ही बेर पड़े हैं। ये अभी मैंने इसको डाला नीचे, बाद में इनको बाहर डालेंगे पशुओं के आगे। ये अभी तक गुलाब आ रहे हैं, ये देखिए, ये अभी खिलने वाला पौधा एक दो दिन में। ये देख लीजिए, इतना ढेर पड़ा बेरों का, ये बहुत सारे बेर ही बेर हैं। तो दोस्तों अभी शाम की बजने वाले पाँच और मैं आ गया मंदिर पर। इन दो पत्थरों की कटिंग करूंगा हाथ से, जो हाथ कटर है उनसे। तो इसका तो वीडियो हो सके तो मैं अलग बना के आपको दिखाऊंगा, लेकिन अभी तो मैं व्लॉगिंग ही बना रहा हूँ। इस स्टूल पे बाल्टी रख के कटिंग करूँगा। और ये पौधा देख लीजिए इस प्रकार। तो दोस्तों अभी मुझे वीडियो भी एडिटिंग करना है और फिर अपलोड भी करना है। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल पर न्यू चैनल की सदस्यता लेकर घंटी का बटन अवश्य दबा देना, तो आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मिलेंगे एक और न्यू ब्लॉग के साथ। आप सभी को राम राम, नमस्कार, खमा गणी, जय श्री कृष्णा और जय श्री राम।